एक बार रेंसफर्ड नाम का शिकारी अपने दोस्त विटनी के साथ जहाज़ द्वारा अमेज़न जंगल की तरफ़ जा रहा था। जहाज़ एक आइलैंड पर पहुँचता है। उस आइलैंड की बहुत बुरी रेप्यूटेशन है। जो भी वहाँ गया वो ज़िंदा वापस नहीं आया। रेंसफर्ड सिगार पीने जहाज़ की छत पर जाता है। कुछ देर बाद रेंसफर्ड को आइलैंड पर गोली चलने की आवाज़ सुनाई देती है। वह पानी में कूद जाता है। वह तैरता हुआ किसी तरह आइलैंड पर पहुँच जाता है और इधर उधर भटकने लगता है। तभी उसे एक बड़ा सा घर नज़र आता है। वह उस घर के अंदर चला जाता है। वहाँ उसे उसे घर का मालिक जनरल ज़ैरफ मिलता है। वह अपने विशाल कद के गूँगे बहरे नौकर ईवान के साथ रहता था। साथ ही उसने हिंसक शिकारी कुत्ते पाल रखे थे। ज़ैरफ गर्मजोशी से रेंसफर्ड का स्वागत करता है। रात को डिनर करते हुए ज़ैरफ रेंसफर्ड को बताता है कि वह रशियन है। वह बचपन से ही जानवरों का शिकार करता आ रहा था। उसने रशियन रेवोल्यूशन में भी भाग लिया था। लेकिन एक दिन उसे छोड़कर वही इवान के साथ इस आइलैंड पर आ गया था। उसने इसे खरीद लिया और यहाँ अपने लिए एक घर बना लिया। और यहाँ भी जानवरों का शिकार करने लगा। लेकिन अब जानवरों का शिकार करते करते वह बोर हो चुका था। इसलिए उसने यहाँ नकली लाइट हाउस बना दिया ताकि शिप उस तरफ़ आ जाए। लेकिन जब जहाज़ यहाँ पर आते थे तो वो चट्टानों से टकराकर दुर्घटनाग्रस्त हो जाते थे। इसके बाद जो लोग ज़िंदा बच जाते थे वह उन्हें आइलैंड पर ले आता था और फिर उनका शिकार करता था। इसके लिए वह उन्हें भोजन, कपड़े और एक चाकू देता था। पहले ही वह उन्हें जंगल में जाने देता था ताकि वे जहाँ चाहे भाग सकें और छुप सकें। इसके बाद वह एक पिस्तौल लेकर उनका शिकार करने के लिए निकलता था। उसे आइलैंड के चप्पे चप्पे का पता था। साथ ही उसके शिकारी कुत्ते जल्दी ही उन लोगों का पता लगा लेते थे। उसका नियम था कि अगर कोई भी व्यक्ति तीन दिनों तक उससे, ईवान से या शिकारी कुत्तों से बच सके तो उसे छोड़ दिया जाएगा। और आज तक कोई भी व्यक्ति उससे बच नहीं पाया है। ये सब सुनकर रेंसफर्ड कहता है कि तुम बहुत घृणित काम कर रहे हो। ये काम जानवरों से भी बदतर है। गॉड तुम्हें सजा देगा। लेकिन ज़ैरफ कहता है कि ज़िंदगी केवल स्ट्रॉन्ग लोगों के लिए है। फिर वह रेंसफर्ड से कहता है कि तुम भी मेरे साथ शामिल हो जाओ।
तुम एक वीर पुरुष हो, तुम मेरे साथ रहो, हम दोनों मिलकर लोगों का शिकार करेंगे। लेकिन रेंसफर्ड इसके लिए पूरी तरह से मना कर देता है और कहता है, मैं तुम्हारा साथ कभी नहीं दूँगा। ये एक घृणित काम है, वह इस आइलैंड को छोड़कर जाना चाहता है। मगर ज़ैरफ कहता है कि अब तुम यहाँ से बचकर नहीं जा सकते। मैं तुम्हारा भी शिकार करूँगा। इसके बाद ज़ैरफ उसे नियम समझाता है और कहता है कि तुम जंगल में कहीं भी जा सकते हो। मैं चार घंटे बाद ही तुम्हें ढूंढना शुरू करूँगा। फिर वह रेंसफर्ड को एक चाकू देता है और कुछ भोजन देता है और जंगल में छोड़ देता है। रेंसफर्ड जंगल में बहुत टेढ़े मेढ़े रास्तों से होकर दूर निकल जाता है। उसे लगता है कि ज़ैरफ उसे ढूंढ नहीं पाएगा। फिर वह एक पेड़ पर चढ़ जाता है। लेकिन ज़ैरफ को जंगल का चप्पा चप्पा पता था। वह अपने शिकारी कुत्तों की मदद से रेंसफर्ड को बहुत जल्दी ढूंढ लेगा, लेकिन वह सोचता है कि इसे इतनी जल्दी नहीं मारूँगा। अभी इसके साथ चूहे बिल्ली का खेल खेलना चाहिए। अगले दिन रेंसफर्ड एक पेड़ के तने को एक लता से बांधकर एक हथियार बनाता है। जब ज़ैरफ वहाँ से गुजरता है तो उसे वह पेड़ आकर लगता है, जिससे उसका कंधा जख्मी हो जाता है और उसे वहाँ से भागना पड़ता है। अगले दिन रेंसफर्ड एक गड्ढा बनाता है और उसे लकड़ी और पत्तों से ढक देता है। जब शिकारी कुत्ते उसके पीछे दौड़ते हैं तो वह उस गड्ढे के ऊपर से जंप लगाता है। लेकिन एक कुत्ता उस गड्ढे के ऊपर से गुजरता है और नीचे गिरकर मर जाता है। इसके बाद रेंसफर्ड अपने चाकू की मदद से एक और वेपन बनाता है और इसकी मदद से ईवान को मार देता है। ज़ैरफ अब गुस्से में आ जाता है। वह अपने बाकी बचे शिकारी कुत्तों को लेकर रेंसफर्ड के पीछे भागता है। भागते भागते रेंसफर्ड एक पहाड़ी की चोटी पर पहुँच जाता है। लेकिन रेंसफर्ड नीचे नदी में छलांग लगा देता है। ज़ैरफ को लगता है कि रेंसफर्ड इतनी ऊंचाई से गिरकर मर गया होगा। ये सोचकर वह अपने घर लौट जाता है। घर पहुंचकर ज़ैरफ बहुत दुखी होता है, क्योंकि उसका भरोसेमंद नौकर ईवान मारा जा चुका था। वह सोचता है कि अब घर के काम कौन करेगा। इसके बाद वह सोने के लिए अपने कमरे में चला जाता है। लेकिन जैसे ही वह कमरे की लाइट जलाता है तो देखता है कि रेंसफर्ड वहाँ बैठा हुआ था। दरअसल रेंसफर्ड एक डाइवर रह चुका था और उसे तैरना आता था।
इसलिए चोटी से कूदकर भी वो ज़िंदा बच गया था और फिर तैरकर दोबारा ज़ैरफ के घर आ गया था। ज़ैरफ उसे बधाई देता है और कहता है कि तुमने ये गेम जीत ली है। लेकिन रेंसफर्ड कहता है कि गेम अभी भी जारी है और अभी भी उन्हें लड़ना चाहिए। ज़ैरफ कहता है कि ठीक है, लेकिन हारने वाले को उसके कुत्तों को खिला दिया जाएगा। इसके बाद दोनों में लड़ाई होने लगती है, लेकिन रेंसफर्ड आखिर में ज़ैरफ को मार देता है। इस कहानी से हमें पता चलता है कि कभी कभी आपको जीवित रहने के लिए अपनी नैतिकता के खिलाफ जाना पड़ता है। हत्या करना कभी आसान नहीं होता, लेकिन कभी कभी यही एकमात्र रास्ता होता है जिससे औरों को भी बचाया जा सकता है।